जिस कार्तिक आर्यन से अक्षय और सलमान हैरान थे, जो कार्तिक आर्यन अक्षय की फिल्मों की सीक्वल में काम कर रहा है, वही कार्तिक आर्यन कारण बने हैं अल्लू अर्जुन की film रिलीज ना होने के। अल्लू अर्जुन इस वक्त लोगों के दिमाग पर छाए हुए हैं। पुष्पा में कमाल का काम कर दिया है और इस वक्त ऑडियंस अल्लू अर्जुन को ज़्यादा से ज़्यादा देखना चाहती है। और अल्लू अर्जुन के जो फिल्मों के प्रोड्यूसर्स हैं वो भी इस सुनहरे मौके को खोना नहीं चाहते हैं और अल्लू अर्जुन की इस पब्लिसिटी को पूरी तरीके से भुनाना चाहते हैं। यही कारण है कि जैसे जैसे पुष्पा अब लंबे समय तक थिएटर्स में हो गई है, वैसे वैसे थिएटर्स के पास ना तो कंटेंट है चलाने के लिए, इसीलिए अल्लू अर्जुन की लास्ट ईयर की एक ब्लॉकबस्टर film अला वैकुंठपुरमुल्ला ये hindi में रिलीज होने जा रही थी। आपको बता दें कि मनीष शाह जो साउथ की फिल्मों का hindi वर्जन डब करवाते हैं और उसके प्रोड्यूसर रहते हैं, उन्होंने इस film को डिक्लेयर कर दिया था कि ये film 26 जनवरी को सिनेमाज में आएगी और सभी थिएटर ओनर्स भी खुश हो गए थे कि चलो इस मंदी के समय में इस film से पैसा आ जाएगा, क्योंकि साउथ में ये film ऑलरेडी ब्लॉकबस्टर थी और अब ये film hindi में डब होकर रिलीज होने जा रही है। लेकिन यहाँ बॉलीवुड में अल्लू अर्जुन की इस film अला वैकुंठपुरमुल्ला पर ऑलरेडी एक film बन रही है जिसका नाम है शहजादे और इस film में कार्तिक आर्यन काम कर रहे हैं। film की काफी कुछ शूटिंग भी पूरी हो चुकी है। ऐसे में अगर साउथ वर्जन का hindi dubbed वर्जन थिएटर में रिलीज हो जाएगा तो फिर कार्तिक की film को कोई देखने नहीं आएगा। और सबसे बड़ी बात, इस film का बजट भी अच्छा खासा है। वहीं अगर बात करें मनीष शाह की, तो वो साउथ की film को hindi में डब कराने के लिए 4 से 5 करोड़ रुपया खर्चा करेंगे और film तैयार हो जाएगी। तो इसीलिए शहजादा film के मेकर्स को चिंता हो गई, अगर अल्लू अर्जुन की ये film hindi dubbed वर्जन में रिलीज हो गई तो फिर कार्तिक आर्यन वाली शहजादा film कोई थिएटर में देखने नहीं आएगा। साउथ के प्रोड्यूसर्स जो कार्तिक आर्यन के शहजादा को प्रोड्यूस कर रहे हैं वो तुरंत रूप से मुंबई आए। यहाँ आकर उन्होंने मनीष शाह से बात की, मीटिंग की और इस film को होल्ड करवाया कि इस film का hindi वर्जन आप थिएटर्स में रिलीज ना करें। कहा जाता है कि इसके लिए शहजादा के प्रोड्यूसर्स ने मनीष शाह को एक बड़ा अमाउंट दिया है जो करोड़ों में है, 4 करोड़ से ऊपर यह अमाउंट बताया जा रहा है, जिसमें शर्त ये रखी गई है कि जब तक शहजादा रिलीज नहीं होगी तब तक आप अल्लाह वैकुंठपुरमुल्ला को hindi में डब करके रिलीज नहीं करेंगे। शहजादा film रिलीज हो जाएगी उसके बाद ही आप अल्लू अर्जुन वाली film का hindi dubbed वर्जन रिलीज कर सकते हैं। तो शहजादे के प्रोड्यूसर ने कुछ महीना ये film होल्ड पर रह जाए उसके लिए करोड़ों रुपए की कीमत चुकाई है और यही एक कारण है कि अल्लू अर्जुन का इतना क्रेज होने के बावजूद उनकी एक और ब्लॉकबस्टर film थिएटर में रिलीज होने से रुक गई है। मनीष शाह ने आज कंफर्म किया है कि अला वैकुंठपुरमुल्ला को वो थिएटर्स में रिलीज नहीं कर रहे हैं, जिससे अल्लू अर्जुन के फैंस का दिल टूट गया है।